तो आज जो हम बनाने वाले हैं वो है मोबाइल का बैक का अगर यह पहुत ही सिंपल सा है तो इसको हम थरा सजाएंगे थोड़ा भूलन से सजाएंगे क्योंकि बूलन हर जगा मिलता है आप कोई भी पास वाले दुकान से मिल जाएगा आपको तो हम पहले तो बूलन लेंगे आप कोई भी कलर चूज कर सकते हैं क्योंकि मैंने जो ब्लू कलर चूज किया है तो आप कोई भी कलर चूज कर सकते हैं आपको यह नहीं करना है कि मैंने तो आपको भी ब्लू लेना है आप कोई भी कलर ले सकते हैं तो पहले हम एक बुलन लेंगे एक बुलन लेके इसको हम एक आइस्क्रीन स्क्रिक से मोड़ेंगे इसके बाद हम इसको ग्लू से चिपकाएंगे आप कोई भी इसमाल कर सकते हैं मेरे पास यह ग्लू है त्वेभी कॉल जो आप कोई भी दुकान में मिल जाएगा आपको लेकिन मैं यहां पे ग्लू गन युज़ कर ले हूँ मैं अगर फेभी करूँगी तो मुझे बहुत लग जाएगा इसको शुखने में तो यहां पे मैं ग्लू ग्लू सक्रीए तो आपको यह च्चिंदा करने की ज़रुआ fare Lab कर कि मेरा यहां थी है कि इसको लगाना चुल करना है तो दोस्तों हमें यही करना है यह थुरा सुख जाएगा तो इसको हम यह कटर लेके इसको कार देंगे दोस्तों आपको ऐसे ही करकी पुरा भरना है आप कलर बाली बाली लेख सकते हैं कि आप देख सकते हैं कि यहां पर मैंने यह वुलन लगा कि कंप्लीट कर दिया इसको अब इसके उपर मोती लगाएंगे क्यूंकि अगर मोती लगाएंगे तो और भी अच्छा लएगा हम मोती कहां पर लगाएंगे हम यहां पर और यहां पर लगाएंगे तो मोती हम लगाना अब लगा चुकी हूं यहां पर तो मैं अभी यह जो छोटे-छोटे है स्टोन्स यह मैं लगाऊंगी लेकिन इसको लगाने का मैं बहुत ही आसान तरीका बहुत ही इसी तरीका बताने वाली हूं तो यह लगाने का मेरे पास दो तरीके हैं एक तो है यह जो हम इसको ऐसे पकर के लगा सकते हैं ऐसे पकड़ के आप ग्लू देके लगा सकते हैं और एक तरीका है ये आप कोई भी एक पैंसिल ले लिजिए पैंसिल का जो पीछे का हिस्सा है वो थोड़ा वाटर लेके इसके पीछे को भींगाईए ये जब भींग जाएगा तो इसको स्टोन के ऊपर रखिए और ये ऐसे चिपक जाएगा उसके बाद आप कहीं भी इसको ग्लू से लगा सकते हैं बिल्कुल ऐसे तो ये बहुत ही आसान तरीका है अब मैं आपको दिखाती के से तो हमारी यहां पर ये बैक ओगर तैयार हो चुका है आप देख सकते हैं कैसे बना है और आप ये घर पर बहुत ही आसान ही से बना सकते हैं मैंने जो स्टोन यूज किये हैं वो आप बदल भी सकते हैं आप अपने तरीके से स्टोन यूज कर सकते हैं और जो मैंने बहुत ही आसान तरीका बता है आपको कि स्टोन कैसे यूज करते हैं जो छोटे-छोटे स्टोन होते हैं आपके पास अगर कोई चिमटा जैसी चीज ना हो तो फिर आप पेंसिल के पीछे यूज कर सेकते हैं थोड़ा सा गीला करके उसमें थोड़ा सा पानी लीजिएगा और थोड़ा पीछे थोड़ा गीला कीजिएगा उसके बाद आप स्टोन के उपर लगा के उसको ग्लू के उपर दीजिए वह ग्लू से बहुत अच्छे से चिपक जाएगा और यह बहुत ही आसान है आप बना के देखिए आपको भी बहुत अच्छा लगेगा शुक्रिया और दूसरी वीडियो हम बहुत ही जली लेके आ रहे हैं आपको अगर अच्छा लगे तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब भी कीजिए